अच्छी खासी वेकेंसी आई है कैसी क्या चीज़े मैं आपको थोड़ा थोड़ा शॉट में बता देती हूं देखो आपका फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो रही है एक अगत से 21 अगस तक जल्दी से फॉर्म फिल कर लेना लेकिन जल्दबादी में अपना डेकलरेशन, साइन, थाम सही पें से सही कलर से सारी चीज़े देख दाखके अपनी लेटेश्ट पोटो लगाना सारी चीज़े अच्छे से करना दूसरी चीज़ आपका जो प्रिलिंग्स का पेपर है और 19-20 ऑक्टूबर में होगा आपका मेंस का पेपर 30 नवेंबर पो होग तो जितना भी टाइम आपके पास बचा है मैं अच्छे से स्ट्राटेजी अभी 2-3 दिन में ले आउंगी आप पहले एक मौक टेस्ट लगा लो प्राक्टेस मौक का यह मौक टेस्ट मैं आपको दे रही हूं इसका प्री मौक टेस्ट जाके लगाओ और मुझे अपने स्को आपको पढ़ाई करनी है एक एक दिन आपका सही यूटलाइज होना चाहिए जब नोटिफिकेशन आ जाता है उसके बाद हमें एक निट भी खराब नहीं करना है उसके आगे सुनो एज जो है आपकी कट ओफ डेट आपकी हुई है 2-8-1994 मतलब 2 अगस्ट 1994 के बाद आप प ग्राजुएशन आपकी होनी चाहिए प्लस आपकी टेंटेटिव वेकिंसी आई है 4,455 यह वेकिंसी बढ़ सकती है क्योंकि अभी यूनियन बैंक ने उतनी जादा रिपोर्टिंग नहीं की है यूनियन बैंक अगर और जादा वेकिंसी डालता है तो आपकी 6,000 या 6,500 तक ॉनिया उतना क्वा सकती है तो को देखक के निराष नहीं होना था तो कम वेकिंसीज आई है वो तो अपको बता आई एस बढ़ा देता है आइबाद में जाके और reporting, banks और report करती हैं, तो बढ़ जाती हैं, वेकेंसी इसको नहीं देखना है, हमें सिर्फ पड़ाई करना है, हमें सिर्फ अपना best करना है, जो चीजे हमारे कंट्रोल में नहीं है, उन चीजों पर ध्यान नहीं देना है, अच्छे से तयारी करेंगे, आप भी अच्छे से तयारी करोगे, मैं आपका पूरा-पूरा साथ दूंगी, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक लिए पढ़ते रहो, मौक टेस्स दो, मुझे बताओ, और आगी क्या-क्या पढ़ना है, मैं आपको बहुत चल्दी बताद ठीक है मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक लिए टेक के, बबाई